हेलो, मेरा नाम विनोद चौधरी। आज हम class_10th की फर्स्ट एक्सरसाइज vedic mathematics करेंगे, जो कि बोर्ड एग्जाम में 4 मार्क्स का है। तो उन 4 मार्क्स में इनके जो नंबर डिवाइड है वो 1 प्लस 1 प्लस 2 में है। तो फर्स्ट क्वेश्चन और सेकंड और एक इसका इलेवंथ क्वेश्चन, ये 3 क्वेश्चन बोर्ड एग्जाम के अंदर इस फर्स्ट एक्सरसाइज से आते हैं। तो पहले जो एक्सरसाइज होती थी वो 1.1 से 1.4 तक होती थी, लेकिन अब जो न्यू मॉडिफाइड सिलेबस है उसके अंदर ओनली इसको एक्सरसाइज 1 के नाम से दिया गया है। बाकी कुछ इसके एग्जाम्पल्स है। तो जो फर्स्ट क्वेश्चन है वो फिक्स होता है, जो पहले की एक्सरसाइज होती थी 1.4 उससे फिक्स होता है। तो उसके कुछ एग्जाम्पल्स है इस नई बुक में है, तो उनमें ओनली 2 मेथड हैं जिसमें इक्वेशन सोल्व करना है। तो एक तो परावर्त योज्यता से इक्वेशन सोल्व करना और एक है शून्यम संयम से इक्वेशन सोल्व करना। और जो सेकंड क्वेश्चन आता था वो nikhilam से स्क्वायर या उपसूत्रानुरूपण से स्क्वायर या द्वंद्व योग से स्क्वायर, एकादुकैन से स्क्वायर या संकलन व्यकलन से स्क्वायर करना। तो फर्स्ट क्वेश्चन एक्सरसाइज का divide by nikhilam method. तो जब nikhilam method से जब भी डिवाइड करें, मल्टीप्लाई करें, तो उसके अंदर हमें बेस की ज़रूरत होती है। तो जब डिवाइड करते हैं तो डिवाइड के अंदर जो बेस है वो इस डिविजर को देख के लिया जाता है। तो यहाँ डिविजर है वो 97 है, तो 97 100 के पास का नंबर है, तो इसके लिए अपन बेस लेंगे 100। अब 100 और 97 के बीच का जो डिफरेंस है उसको हम लिखेंगे डिविजन। तो डिविजन है 3 का, लेकिन इसको हम 0 3 लिखेंगे क्योंकि 100 में जो नंबर ऑफ जीरोज है वो 2 डिजिट में है, तो आपको डिविजन भी 2 डिजिट में लिखना है। तो डिविजन लिख दिया 0 3। अब 3 कॉलम बनाएंगे, उन कॉलम के अंदर फर्स्ट कॉलम के अंदर हमें लिखना होता है बेस। तो बेस है 100, डिविजन, तो डिविजन है 0 3। अब थर्ड कॉलम के अंदर कितने डिजिट आएंगे इस डिवाइडेंड से, तो थर्ड कॉलम के अंदर बेस के अंदर जब जीरोज 2 है तो लास्ट के 2 डिजिट 4 5, तो 4 और 5 थर्ड कॉलम के अंदर आएंगे। बाकी जो रिमेनिंग डिजिट है 1 और 2 ये मिडल वाले कॉलम में आएंगे। अब इसको लिखने के लिए सबसे पहले जो मिडल वाले कॉलम से 1 वो एज इट इज अपन एरो लगा के नीचे उतार देंगे 1। अब इस 1 का मल्टीप्लाई, 1 का मल्टीप्लाई फर्स्ट हम लेफ्ट साइड से जो डिविजन का 0 है उससे करेंगे और फिर करेंगे 3 से। तो 1 का मल्टीप्लाई 0 से करेंगे तो लिखना इस एरो के नेक्स्ट जो डिजिट है उसके नीचे अपने लिखना है। तो 1 का मल्टीप्लाई 0 से करेंगे तो ये 0, 1 का मल्टीप्लाई 3 करेंगे ये 3। अब 2 और 0 ऐड करेंगे तो ये टू। अब सेम जैसे वन से मल्टीप्लाई किया था वैसे टू से करना है अब डिवीजन को, तो टू से फर्स्ट जीरो को करेंगे तो टू से जीरो करेंगे तो जीरो, वो इस एरो के नेक्स्ट डिजिट के नीचे, टू का मल्टीप्लाई थ्री से करेंगे तो ये सिक्स। अब जो थर्ड कॉलम में जो भी डिजिट है उनको ऐड कर लेंगे, five four six eleven, four three seven और एक कैरी थी तो एट। तो यहाँ जो ये ट्वेल्व आया वो है क्वेश्चन और एट्टी वन आया वो है रिमाइंडर। तो रिमाइंडर हमेशा ही डिविजर से छोटा होना चाहिए, तो ये एट्टी वन है वो नाइन्टी सेवन से छोटा है तो ये सही है। तो यहाँ पे साइड में लिख देंगे अपन क्वेश्चन ट्वेल्व और रिमाइंडर एट्टी वन। जो सेकंड क्वेश्चन है वो थ्री हंड्रेड इलेवन को डिवाइड करना है एट से, तो यहाँ पर बेस है वो एट को अकॉर्डिंग लेंगे, तो बेस है वो एट के अकॉर्डिंग टेन, तो डिविजन, डिविजन है वो टू, तो यहाँ टू है वो वन डिजिट का लिखेंगे क्योंकि बेस के अंदर जो नंबर ऑफ जीरोज है वो वन है, तो डिविजन भी वन डिजिट का टू। अब सेम इसी तरह इसके लिए भी हम थ्री कॉलम बनाएंगे। फर्स्ट कॉलम के अंदर बेस टेन और डिविजन टू। थर्ड कॉलम के अंदर बेस में नंबर ऑफ जीरोज है वो वन है, तो यहाँ से यूनिट डिजिट वन है वो थर्ड कॉलम में लिखेंगे, बाकी जो रिमेनिंग डिजिट है थ्री और वन वो मिडल वाले कॉलम में लिखेंगे थोड़ा गैप से। अब सबसे पहले थ्री को एरो लगा करके यहाँ नीचे उतार देंगे। अब थ्री का मल्टीप्लाई है टू से करेंगे तो थ्री का टू से करेंगे तो एरो के नेक्स्ट डिजिट के आगे थ्री का टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये सिक्स। अब सिक्स और वन को ऐड करेंगे तो ये सेवन। अब सेवन का मल्टीप्लाई टू से करेंगे, सेवन का टू से मल्टीप्लाई करने पर ये फोर्टीन। अब थर्ड कॉलम के अंदर, थर्ड कॉलम के अंदर फोर्टीन और वन ऐड करने पर आ गया फिफ्टीन। अब यहाँ जो ये रिमाइंडर आया है फिफ्टीन वो इस डिविजर से बड़ा है। जब भी यहाँ पे इससे ये बड़ा है तब आपको क्या करना है, एक बार अगेन डिवाइड करना है। तो अगेन डिवाइड इस फिफ्टीन को एट से करना है, तो वो अपन रफ वर्क में करेंगे। तो आपको ये रफ वर्क होगा ये करना इतना, तो रफ वर्क के अंदर आपको डिवाइड करना होगा फिफ्टीन को एट से। तो फिफ्टीन को एट से डिवाइड करते हैं तो वन टाइम्स, अब माइनस करने पर ये सेवन। अब यहाँ पे जो ये क्वेश्चन और ये रिमाइंडर आया है, तो ये जो क्वेश्चन आया है वन, तो ये वन पहले वाले जो क्वेश्चन है उसके अंदर अपन ऐड कर देंगे तो ये हो गया थर्टी एट। और जो सब्ट्रैक्शन है फिफ्टीन माइनस एट किया है तो वो यहाँ पे अपन सब्ट्रैक्ट करके दिखाएंगे इसको, फिफ्टीन माइनस एट, तो अब ये हो जाएगा सेवन। तो अब सेवन है वो इस एट से लेस देन है, तो ये सेवन हो गया यहाँ पे रिमाइंडर, और ये थर्टी एट हो गया क्वेश्चन। तो इसको अपने साइड में लिख देंगे, क्वेश्चन है वो थर्टी एट है और रिमाइंडर है वो है सेवन। तो इसका आंसर हो जाएगा। अब जो थर्ड क्वेश्चन है वो है वन थाउजेंड और थर्टीन को डिवाइड करना है एट्टी एट से। तो एट्टी एट के अकॉर्डिंग बेस हंड्रेड, यहाँ जो डिविजन है वो है माइनस करेंगे एट्टी एट को तो ट्वेल्व। अब इसी तरह थर्ड यहाँ पे तीन कॉलम बनाएंगे अपन, फर्स्ट कॉलम के अंदर बेस और डिविजन और थर्ड कॉलम के अंदर, अब बेस के अंदर नंबर ऑफ जीरो जब वो टू है तो यहाँ से लास्ट टू डिजिट है वो थर्टीन, वो थर्ड कॉलम के अंदर, और बाकी जो रिमेनिंग डिजिट है वो वन और जीरो, तो वन और जीरो थोड़ा गैप से लिख देंगे यहाँ पे। अब यहाँ जो डिविजन था वो था ट्वेल्व। अब वन है वो नीचे रो लगा करके नीचे उतारेंगे। अब वन का मल्टीप्लाई डिविजन से करेंगे तो वन का वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये वन, और वन का फिर टू से करेंगे तो ये टू। अब नेक्स्ट कैलकुलेशन है वो वन और जीरो को ऐड करेंगे तो ये वन। अब अगेन वन का मल्टीप्लाई डिविजन से करेंगे तो वन का पहले वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो एरो के नेक्स्ट लिखेंगे तो वन का वन से करने पर ये आएगा वन, और वन का टू से मल्टीप्लाई करने पर ये टू। अब जो थर्ड कॉलम में है उनका ऐड कर लेंगे, थ्री और टू फाइव, और ये टू और टू हो जाएंगे फोर। तो ये फोर्टी फाइव है, ये डिविजर एटी एट से लेस देन है तो इसलिए ये आगे कैलकुलेशन इसकी नहीं होगी, ये लास्ट कैलकुलेशन है। तो ये क्वेश्चन इलेवन हो गया और रिमाइंडर हो गया फोर्टी फाइव। तो ये साइड में लिख दो क्वेश्चन इलेवन और रिमाइंडर फोर्टी फाइव।